नमस्कार गुतिलो, आज शुरुवात करते हैं देनिक जागरण फिर्पर का एनलेसेस करना, आज तारीके 21 सगस 2020 पर आज कर दिंगे रलवार, चुम शुरुवात करते हैं हमारी पहली कवर से पीब्याई की आरोपीतों से पुष्टार, एडिन से एफाईयर साजा दिल्ली की आपकारी निती गोटाले में शामिल होने माने जा रहे इन आरोपीतों से 12 गंटे तक विख्टी लेंग देन समयत कोछे गए सवाज जुक्रवार को चापे के दोरा मिले दसावेट, लैप्टोप और अन्य उप्रोणों को ठंगाल रही जांच एजंसी जाट पक्तिया के पूरी होने के बाग अन्य आरोपीतों को फुस्ताज के लिए सल्ब करें की सिप्यागे दिल्ली की आपकारी मिंती गोटाले मामले में सिज्याए निशुक च्ञानिवार को 3 आरोपीतों से 12 गंटे फुस्ताज की दिल्ली के उप्पूर्टि मंत्री मनुस्षिश्यों गिये समय तो 12-15 आरुपितों के खिलाप दर्च F.I.R. इडि के साथ साजय की हैं एडि F.I.R. को खंगो लेगी अगर मने लोड़नी का मामला मिलता है तो वो जाँच कर सके हैं तो अब हम जान लेते हैं कि जो दिल्ली की आपपर ही निती है वो क्या है दिल्ली सरकार की नए आपपर नए शराप पोलिस्टिवर्ट क्या है विवाद जो जाँच के दाई में आ गए मनुष सिस्वदिया तो नए शराप निती के साथ दिल्ली में शराप पीने की कानूनियों दिमाग को गटा दिया गया था इस निती के अनुशा उम्र 25 साल से गटा कर 21 साल कर दी गए दिल्ली लिक्वर पोलिसी दिल्ली में सिब्याई ने डिप्टी सिये मनीश सिसोदिया के घर समेट 21 जगह और चापे मारी की आना जा रहा हैं कि यह चापे मारी सराप पोलिसी को लेकर हैं प्राज जिपाल पिन्य कुमार सक्सेना पिछले दिनों दिल्ली सरकार की नई आपकारी निती यानि एक्साइज फोलिसी पर सवाल खड़े करते हो इसकी जाज की सिपारी दिभ्याई को सौंब दी थी दिल्ली में पिछले साल नई आपकारी निती लागो की गई थी इसके मुताबित दिल्ली को 32 जोन में बाटा गया था इनमें 899 लाइसेंस आउंटिद किये गए थी 32 जोन में और एक जोन में ओसतन 26 से 27 शराप की दुकाने खुल रही थी निल्ली में आपकारी निती के मुताबित शराप की बेक्री से जूड़े लियंग अब इस प्रकार थी जिल्ली में सरा पिने की कामिनी उम्र सिमा को गटा दिया गया था इस निती के नुशा उम्र 25 साल से गटा कर 21 साल कर दी गई थी अंतरास्टी एरपोर्ट पर ओपरेटेट इंडिपेंडेट शोप और होटल पर 24 गंटे शराप की बिक्री हो रही थी वहले की तुलना में शराप को दुकानों की जूरी कम कर दी गई थी इस नित्य के थच शराप की दुकान कमसे कम 500 वर्ग फिट में ही खुल रही थी पहले अतिकान सर्टारी दुकाने डेर्शो वर्क फिट में थी इनका काउंटर सड़क की तरब होता था दुकान का कोई काउंटर सड़क की तरब निशा लाइसेंस दारक मुबाईल एक या वेबसाइट की माध्यन से ओडर लेकर शराग की होम डिलवरी कर रहे थे चात्रावास, कार्याला या संस्तान में शराप की डिलवरी करने की इजाद्यत नहीं थे दुकान में व्यवस्ता की गई थी, इंट्री और एक्जिट गेट अलग थे दुकानों के बार खाने पीने की दुकाने नहीं के शुरुप्षा की फूरी यहस्ता की गए थी तब ही दुकाने मार्केट रेट के इसाफ से शरापने कर रही तो इस तरह से यह नई शराप नेखिए तब चलते हैं हमारी अगली ख़बर यह हैं अंतराश्टिक संबंदों से भारत की साथ एक और यूद नहीं चाहता पाक तो जो पाकिस्तान की प्रदान मंत्री है शरपाज शरीप ने कहा कि उनका देश भारत की साथ एको यूद नहीं चाहता वह दोनों के बीच इसताई शानती चाहते हैं वह कश्मीर का मामला कहने के वारता से सुल जाना चाहते ह कहा कि शेत्र में शान्ती को लेकर जिस संकल के अनुसा कर्षविन मसले का समादान होना चाहिए। हम भारत के साथ इस्ताई शान्ती वाले संबन चाहते हैं। हैस को व्यापपार और अर्थिव्यस्ता का विकास करते हैं अपने नागरीकों के अल्यान के लिए कारे करना चाहिए। इसा प्रदानमित्री अकाना कि इसके पाकिस्तान है। हम परमाणु ताकत का उप्यों बचाव के लिए करना चाहते हैं। पाकिस्तान की 38 तक बारे में आली में खबरे हैं कि कहने को उसकी 38 तक तंगाली नाचयकत समश्चा और राज्यतिक अइस्कृता का प्रिणा है जम्मु कश्मी का मसला और आतंवाद दोनों के पीछ तनाव की वज़ा रही है आतंवादी गटनाओ को रोके बिना दोनों देश पाकिस्तान हमेशा जम्मु कश्मी को बीवादित शेत्र बताता है और उसी पर वार्था करता है जय्कि भारत जम्मु कश्मी को अपना विवाद बताते हुए तक रचा है इस तरह से कहने के कि बारत पाधिक्तान के बिशिक इपतल रहे हैं, तना यह पर अगे पड़ेंगे, तो पर आगे देखेंगे, तो पही ने कर दो पहले, तेसर में पर आप्र्षाय कतना यह पर आपड़ी घटना हो सकत है। राजिस्तान में SST Act में फसाने इपर से एनेर दी जान, जयपूर में 27 साल की युँआ चार्टिट अकाउंट ने SST Act के तहद फसाय जाने से परशान उपर जान दे दी, गर की चोती मंजिस से चलांग लगाकर आत्मात्य करने वाले रक्षित खंडेवाल उर्पुस खाना ने सुसाइट नोट में रशानी का जिकर किया तब हम जान लेते हैं कि जो S.E.S.P. Act है वो क्या था हम परिचे जान लेते हैं इसका S.E.S.P. Act का जिसे जिसे विकास्त और स दे रहा हैं अनुसुचित जाती और जन जाती अतने रेचनी आर्थिक सामाजिक सशक्ति करन के कारण बार्थी समाज के सबसे प्रकति शिल्फ समुदायों में से एक के रूप में परे हैं अनुसुचित जाती और अनुसुचित जन जाती अत्याचात निवारण अधिनियम 1989 अधिनियम ने अनुसुचित जाती और जन जातियों के खिलाप ज्यापक अपरादों को रोका हैं ये विशेश अदालते अधिनियम के थाथ इस्तापिक पेडितों के अधिकारों और वि तमू हैं जलिक जने कानुनी रूप से अनुसुचित जनजाती के रूप में वर्गिक्रत किया गया हैं यह आदिकाल से ही अनेक अत्याचारों के शिकार रहे हैं इसके बावजुत इन कानुनों को लागु करने के प्रभाव और इसके अध्याश और संदे बना हुआ हैं क्योंकि इस कानुनों के प्रावदान के बावित दुरुप्योग के बारे में व्यापक चिंताय के गई हैं पार्ती सव्यदान के अनुचे 17 के अनुचा और इस प्रिश्टा और इसी तरह की सभी प्रताओं की मनाई हैं 1955 में और इस प्रिश्टा अपरात अधिन्या पारित किया गए था इस तरह से यह से अध्याश की एक है अब चलते हैं हमारी अगली गवर्ता इसे में भी बात करें थे कि मुंबई में 26-11 दोहराने की मिली दंपी अभी यहां जो पाकिस्तान की प्रदान मुंत्री प्रिश्टान की वार्ता और इस प्रियापर की बहाली की बात करें तो अभी यहीं पर मुंबई में 26-11 की एक और हमला हो सकता है इसा संदेश मिला था हमारी तुरुक्षय एजिंसियों को 26-11 के था कि 26 नवंबर 2008 को मुंबई पर 10 पाकिस्तानी आतिंकियों ने हमला कर 4 दिनों के लिए कोहराम मचाय था पोर्टल ताज, पोर्टल ट्राइटेंड, चत्रपति शिवाजिंग मारश ट्रेंडिनल, दियो पॉल्डबार एवं नरीमन हाउसपर अमले होत में कमसे कम 106 अचट लोग मारे गए था मुंबई की ATS प्रमुक एममत करकरे और एंकाउंटर स्तलिष्ट विजय सालकर साइथ कहीं पुलिस कर्मी पलिदान हो गए था पाकिस्तान आतं की आजमल कशाब को जिंदा पकड़ लिया गया था आतंवादी निरोदग दस्ते साथ पुलिस ने अपनी जानकरी साजय किये ताकि कहने कि जो मेसेज आया है इसका पता लगाए जासकी कि यह कहां से आया है जो पाकिस्तानी नंबर से आया था मेसेज चलते हैं हमारी अगली गवड़ पहाड़ों में वर्षा बुज कल्लन से 25 लोगों की मौत तो उत्तर भारत के पहाड़ी में शुकरवार से नगातार हो रही वर्षा ने विखराद रूप ले लिया है तो हम जान लेते हैं कि जो बादल पटना जब बादल तेर सारा पानी लगकर अवा के कारग किसी दिशा में जाते हैं और उनके रास्ते में अचानक कोई अवरोत आ जाये तो बादल पानी का भाग नहीं सह पाते हैं और उसी जगह मुस्लादार बारिश होने लगती हैं यह बारिश 100 mm प्रत्की गंटे की रप्तार से होती है और कुछ ही मिनिट में 3 cm तक की बारिश हो जाती हैं बारिश का पानी तेजी से निचले लाकों में खेलने लगता हैं यही है बादल का फटना जो नॉर्मल बारिश होती है, उसका पानी तीरे तीरे जमिन सोकने लगता है और बाकी पानी नालीओ और नालोग के माधियं से ज़ए हो में चला जाता है लेकिन बादल फटने के काराँ जो पानी जमिन Запा गिरता हैं उसकी मात्रा बहुत जयादा होती ही है और उसको नजियोता पहुंचने में ज्यादा समय लगता है। यह गठना भी हमारे जो पहाड़ी छेत्रों वाले उत्रभारत की छेत्रे महाँ पर गठी है। अब चलते ही अगली हबर। जच अचास मामले निप्टाते हैं। तो सो और मुकत में आ जाते हैं। तो यह हमारे किसे जेस्टू राजवेश्टा यानि एक्टरस से ज्ञायक सुदार से संब्गें। सेमिनार में कहा किसने केरेंड रिज़ी ने। मुकत में कम करने के लिए टकनीक की मदद ले रही रही हैं सरकार। येस में लबीत मामलों की संख्या लगबग पांच करोड हो गई है। पांच करोड की करीब पहुंच गई हैं। लंबित मामलों की संक्या कम से कम करने के लिए सरकार तक्निक की मड़त ले रही है। संसर्थ के मांसूद सत्र में कामिन मंत्री केरन रिजी जी ने बताया था कि डेशबर के नियालाई में 4.83 करोड मुकत में लंबित हैं। इनमें 4 करोड से अधीक मुकत में निचली अदालतों में लंबित हैं। सबकि सुप्रीम कोर्ट पर बहुत तरह जा लंबित मामले का भोच हैं। यहालि में मद्जिस्ता पर प्रस्तावित कानूद से अदालतों में मुकत में की संक्या गटेगी। और इसके अलावा कानूनों में विवात सुझाने के बेकल्पिक संक्या पर भी ध्यान लिया जाएगा। मद्जिस्ता से कम होगा कोर्ट का भोच इसमें जेश्टित चंदरचूट की में कहा है। रेश की अदालतों पर बहुत ज्यादा भोच हैं। लंबित मामलों की अच्चितिक संक्या को देखते हैं। मद्जिस्ता जैसे विवात निवारण संद्र का बहुत महत्व बढ़ गया है। मद्जिस्ता ज्याय जिलाने का महत्कूं माद्यन हो सकता है। ज्याय की अप्चारिक प्रक्रिया से गुजरे बिना इसे विवात निप्टाए जा सकते हैं। पुरी दुन्या और भारत में इसका चलन बढ़ा है। आल इने संसत में मद्जिस्ता विद्यक पेश किया गया है। विवात करने के लिए मद्जिस्ता एक माद्कूं सकत्रिया बन गई। इसका कानून के थरत के आगाति जो दौनों पक्षे उनको कौर्ट ने या जो अप्चारिक प्रक्रिया किये भी नहीं। उन दौनों के बेस्टे एक्टर से सुला कराने की कोशित की जाएगी। और देश बरती अधालतों में शुछताओं की कमिक के मुद्धे पर है और इने बढ़ाणे की बात करी है। अधालात में दौनिया धिशुछताओं को मुगया कराने के लिए राज्यों को मदद देनी हो गी। काईने के इस तरह की जो लंबे मुकत में होने सुल्जान में भी काईने की साहिता मिले और जो और से उनकी काईने का आधरपुर सरजना को भी पड़ाया जासे है के अंदर देगा पुशे शनुमती तेजी से हच्चार करिदेंगे शुरुक्षाबार भारत सरका परिचालंग प्यारी को और मजबुत के लिए करने के लिए सुरुक्षाबालों को आपत कली अधिक रहाएं शक्तियों के दा समात्कुम हथ्यार पनाली की नम्मती देच सकती हैं इसके शुरुक्षाबाल पास्ट ट्रेक चैनल के जरी कोई हथ्यार पढाली या उप्परण परिच सकी हैं 2016 में उड़ी संचिकल इस्टाइक के समय वी तरह से शेना में हथ्यार खरीदेते हैं आपाथ का लिंग हाधी ग्रहन की शक्ति दे गई है ताकि शुरुक्षाबालों को अपने जरुड़ी हट्यार हव्य जल्डि सके जलब piace कि हथ्यार खरीदने के लिए आपाथ का लिंग अधिकार देने पर विच्यार विमेंट्स किया जा सकता है इसके तरद शुरक्षाबल अपनी बैचालंग चमता बढ़ाने के लिए नया उपकरण या बर्तमान में प्रचलिक अथियार फास्ट्रेक चैनल के जरिए खरिच सकते हैं। इसके लिए उन्हें प्रच्षा मंतरले की शुरक्षाबल के प्रच्षाबल अथियारों से लेश होस सके हैं। एन बैत्वा लिंक परिजना से बुंदर्खंड को मिलने वाला पानी बर भी होगी चर्चाब। मध्य प्रदेश की राजनी गोपाल में मध्य छेत्री परिशत की बेटक होगी। जिसमें केंद्री ग्रह मंतरी हमिश्या के अलावा मध्य प्रदेश, छेत्रीजगर, उत्रप्रदेश, उत्राखंड भी शामिलोंगे। बेटक में मध्य प्रदेश, छेत्रीजगर की नक्सली समयश्या पर दोनों प्रभावीत राज एक रिपोर्ट पेश की जाएगी। दोनों राज केंद्र से मदद का जीकर करेंगे। पेंद्र के साथ मिलकर इसे केसे नियंत्रिक किया जाए इसका साध्य प्लान भी किया करेंगे। वह ही बढ़ते साइबर अपराब, ड्रक्स तसकरी जैसे मुद्धवपर भी बात होगी। उत्रप्रदेश के साथ सेंट्य परिजना यानि केंद्र बेत्वाल लिंग परिजना से भी बैने के जो बंदेल उनको मिलने वाली पानी की मुंत्रेबाद भी चर्चा होगी। तो इस बेटक का जो गठन है, राज्यों को नर गठन आयोक की सिपारिश्पर 1956 में किया गयता, इसके तर सभी राज्यों को 6 परिशत में बाटा गया है। राज्यों के बीच आपसिस समन्वय, आर्थिक और सामजिक निकास जैसे मुद्दों पर प्रेक्चा कर केंद्र सरकार से समादान मिखालना परिशत की जिमेदारी होती है। एक बार हम यह चेत्री जोनल परिशत में उनको देख लेए। यह एक परिशत से 6 चेत्री परिशत में। पीधर की साइड हो गए कों से नॉर्थन जोन। और यह हो गई वेस्टर्न जोन और जाब भी बेटफ हो रही है। जोन बात करें ते वह सेंट्रल जोन यह वाले हो गई है। और यह नॉर्थ इस्टर्न जोन और यह इस्टर्न जोन और यह सौटर्न जोन। पूल मिलाकर यह छे जोन हो गई है। और जो भी सेंट्रल जोन की बात करेते, यानि जो मध्य छेत्री परिशत, तोसम मध्यप्रदेश, घर्थिसगार्ड, उतरपरदेश और उतराकंड, जो मुक्ति मंत्रे वो शामीले, इस परसे ओरोल उइडिया को छेत्री परिशतम बाटा गया है, ताकि या आर्टिक, नगटन अधीन इम्सक्ण की से परिशिक आधार पर गया गया है, तो चलते हैं, अमारी अगली घबद, ग्रामिड आच्ठिकी की आधार को सेशक्च करेंगी प्यार्ण, यानि प्राइमरी, प्र्षिज सामेगी, यानि प्रायमरी, प्राइमरी, प्रहसी, तार्षिक समेख Agriculture, Fresh Credit Committees एनी PECS. हाली में एम नर्यंदर मोदी की अज्यक्स्ता में आर्थिक मामलों की Cabinet Committee ने देश में PECS को कम्प्यूटिकर करने की स्विक्रती देजी हैं. का उद्देश, पेक्स के कामकाज में पाधर्शिता और जिम्यदारी बढ़ाना, वो उन्हें कई अन्यकारी सम्हारी करने योग्य बनाना भी है। पेंद्र ने सभी पेक्स में काम, पॉमन, सब्ट्वेर के प्रयों की अनुशंशा किये हैं। इससे लोन के पेज वित्रण के साथ वरित आसान अउडिक और भुक्रान में विसंगत्य समीद जा सकी है। टेक्स को जान लगते हैं कि तो पेक्स होती चाहिए। तो इसका फूल को होने चाहिए। रात्मिक क्रश्री साथ समीद यानि टेक्स ग्रामिण छेत्र बनी एक सहकारी समीदियां जो छोटे पस्तिमान किसानों को अज़ेण उपलब्द करा का स्वाव लंबन को सशक्त बनाती हैं। इसका उद्देश है किसानों की आय दुगनी कर ग्रामिण आचकी का आधार मजबूर करना है। पेक्स के माध्यम से देश के ग्रामिण के जीवा इस पर में सुधार के लिए उठत कारी किया जाएगा। इसके लिए पेक्स को कम्प्रिटर करने जा रहे हैं। देश में 3,5,5 पेक्स को संसादनों से सम्रित करने का लख्ष रखा गया है। पेक्स क्या करते हैं। ये विभीन आवशक्ताओं के लिए रिण प्रदान कर डामिणों का भाग समानने में जूटी हैं। इसान खाथ बीच के लिए पेसे लेकर केजी करते हैं। तो कई पढ़ने की इच्छा रखने वाजी शिक्षा रिंड लेकर ख्वाव लंबी बनने के लिए भी करने के इस से रिंड लेते हैं। समयती स्ट्रेक्शन को सामझी उत्रान के लिए रण मुहिया कराती हैं। इसमें क्या लोग सब साथ मिलकर जो खातदार होती हैं। वो कुछ अपना पेसे जमा करते हैं। और वो उसी पेसे से कहने के रण वित्रित किया जाता है। प्राओं में उदार वस्तु या रुपए देने वाले दुकानदारों वस सावकारों की प्राचीन परमपरा थी। तो कहिन के एक तरसे सावकार बड़ी ज्याजदर लेचेते हैं। किसानों से एक तरस उनका शोषण की होता है। तो पहिन के उससे बचाने के लिए एक तरसे प्याग सकी जो संकल्पना देखी गई। किसानों को सस्ती दरों पर यो कारेशिल पुझी है उसके लिए या दरती कशलरों के लिए पुझी अप्लबत कराई जा सके। तो इस तरह से इसका काम थह था ताकि कहीने कर जो ग्रामीण छेत्र है, उसमें क्रशी है, ग्रामीण छेत्र के जो आदारपत साहजना है। वश्योपालन है, या यंत्रप के लिए है, चाहे मशीने के लिए है, या चाहे जमीन खरिदने के लिए है, चाहे उर्वरक है, चाहे कोई से भी फर्टिलाइजर है, तो उन सब के लिए कईनी कई जो प्यक्स है, वो एक तरश से किसानों को सब्सक्राइब के रहन होए या करा तो पहले के इसके आर्थिक स्थी इसको सुधान्य में बहुत बड़ी मदद की तो अभी इसको और कंपूटराइज किया जा रहा था कि इसमें और पारदिशिता और स्वरित और तेश प्रक्रिया के फूफ कहने के जो रिंड है वो वित्रित किया जा सके तो चलते हैं हमारी परादिश ही जा परादिश लेले कैस्न लिगा जा रहा हिस गत्र। को फिर्वान मौजा कराए यह खिसाम के से लेज़ के लिए रन ले सकते हैं या एक तरज से फितलाइसर लवाईएolor या पशुव पालन के लिए सक्यामुटी ले सक्या मसिंन दय सकते हैं जे ओर चोटी मोटी मसिंठी या या जयमिन खरिचना के लिए इस तरह से खिसाम X से रन ले सकते हैं। इस दशमल जीवान परोट से अधिक खिसाम X से के तीजे वियोसाइकल इस रन ले चुकें। 41% भागिदा विच प्रेक्स की देश में खिसाम टेडिक कार्ड की माध्यम से यह जाना वाले कूल रेन में। इस तरह से हमें इसको देखना है। अब चलते आगें सिंगल जीवान प्लास्टिक के प्रयोग पर अच्छा दशना है। इस दिक में पता है कि सिंगल जीवान प्लास्टिक बंद कर दी गली। इस अब जी ग्राफ उपर नहे विजट में सरवची प्राथ्मिक्ता बिच्छी सची है। जिसलिक हमें बताया कि हाल इन बिच्छी वाविस लाए गया है। जिसके तहब कहिने कि जो प्रक्ता होते हैं उने कि जो बिचल पुछनने का मुखा में लिखता है। जो बढ़ता जागा है कर्णा उसे कम करना उसे जो बढ़ाना है उसमें तरक सन्गता लानी है। सबसेडिय उसको डारेक्ट बेनेफिट ट्रांसफर के जारेवी उसमें सुधार करना है। और इसके थूर करने के जो प्रॉस सफ्रेडी है उसकी विरस्ता में भी कहने के जरसे उसके रोकना आए नहीं कमपनियां जहां से अधीफ वसूर करती हैं बिजली का बिल उन छेत्रों में उने खर्च करने के लिए बात के करना हैं ज्यां कि पहुंच वह खपर बहुत काम हैं कहीने के जो मौझुदा इंट्रस्टरक्ट्च है उसके इस्तमाल में जो इनके जो इसके इस्तमाल कर सके तो और उसके लिए उने जो इनका भी देना पड़ेगा इस तरह से ये विजय काया रहे हैं कियम शक्ति गतिशक्ती प्लान से लागार कचान में मदद मिलेगी रदा मंत्री गतिशक्ती राश्क्री मास्टर प्लान से बहुष्य में राश्क्रट से जुड़ी अरीजना को यहिजना पर तरीके से रिक्सित करने लागतम व्रत्वी को रोकने में मदद मिलेगी जैसा कि हमें पता है कि जो प्रोजेक्ट को पूरा किया जासे कि तो साध्य हुद् जो बढ़ाने में जूटा भारत भारत जो विदेश मंत्री जीने वो लेटिन ए अमरिका देशों में कहीन के महां पर यात्रा करने जाएंगी तैकि कहीनिके जो लेटिन एमरिका साध्यापत बढ़ाने की संभावना तो चलाशार जा सके ब्राजिल, अर्जेंटिना, मंदी के हाथ बताई हैं, तो इससे क्या हुआ कि जो अमेरिका भारत का बड़ा कारुपारी पार्टनर है, भारत में विद्वर्ष 2021 में अमेरिका को 70 अरब डोलर का निर्यात हिया था, तो अमेरिका से 40 अरब डोलर का आया किया था, लेकिन अमेरिका में मंदी की शुरुआ कि अमेरिका जिसे देशो साथ वियाब पर बढ़ा कर जो अमेरिका की जो मंदी आ रही उसका असर भाग की अर्थ वियास्ता पर नपड़े इसके लिए हम दुसरे देश की साथ वियाप पर सम्झुता करके मंदिश के भारत पर इसके एसायर को न्यूनतम कर सकेंगे। आरके फूल निर्याद में लेटिन अमेरिका की सताई पांच प्रिशन भी नहीं। तो कहिन के इसके एक्टर से हिस्वदारीं बढ़ेगी कहिन के इससे निर्याद के भी कहिन भी रास्ते भूलेंगे हमारे लिए। जोहार में बढ़ेगी उत्पादन है। मैंने प्रिक्षिन एकाईय में उत्पादन और नए ओडर में बढ़त्री होगी। मैंने के चिर्म और कैपिटल गोट्स में इसे दिनों में अगाता बढ़त्री हो रही है। और दक्षिन कश्री मांसुन के कारण खरीद की भूआयों में भी मदद मिल रही है। और नियूंतन समर्तन मुल्य में बढ़त्री से गामेंड मांगने भी बढ़त्री हो रही है। कहिने के उससे भी कोईने उत्पादन बढ़ रहा है। तो नवाल ने चाभार बंदर्गा के विकास कार्यों का किया जाए जाए। इरान की चाभार में इस्तित शाहित बहस्ती बंदर्गा का दोरा कर महाजारी विकास कायों की परकर्टी का समिक्षय की। तो भारत चाभार बंदर्गा के विकास में कोई सक्रित्या से जुड़ा है। बारत मत्यश्य देशों के अपने उत्पादों की पहुंच को सुगम बनाना चाहते हैं। भारत और इरान के बिच सम्मंद्री बंदर्गा विकास वसायों समती बनीती। कभी हम उसी को मैप में देखेंगे थोड़ी देर। भारत बंदर्गा विकास से जिए है। रेत क्लिप विकास जो बारत बंदर्गा का सीमांक हुआ घिया गए है। बारत, बांगलदेश, सिमा, रेड़्ख्लिप, इस्तंबूग और सिमांग की थें। इनों सिल्ली गुडिका भी कईनी भी धेकर किया। 2017 में बारत, चेंज, लोखलाम संकट में मत्मेज़, उतरी बंगाल में सिल्ली गुडिक कारिडोर ये चिकन नेक्षे मात्य। कात्रे को भी इनोंने, मतलब उहां आपने जवाब दिया। अच्छा, एक बरसल्ट, शिल्ली गुडिक कोरिडोर नेपाल, भूटान और बांगलदेश की सिमां से लट्वी गुमी का एक प्रेंग्चेंड हंड है। इसरो के रोकेट रिसर्च प्रोजेक्ट को नया आकाश डेवा बिहार का लाद। री यूजेबल लॉंच वेहकल रोकेट। इस प्रोजेक्ट के लिए पूरे भारत से 3,600 करताओं का चेंड किया गया है। हर्ष की उम्र मार 16 वर्ष है। एक बार आप जरू देखिएगा। दक्तर पूरू एप्टुल कलाम कहते थे कि सपना बंद आकों से नहीं बलकि खोली आकों से देखना चाहिए। ताकि वह सच हो सके। प्रोजेक्ट के बारे में चर्चा करते हूं हर्ष ने कहा कि DRDO वाइसरों ने अचल यान और भी और विट एक्स एंडिया एरिस्पेस कंपनी को ऐसा प्रोजेक्ट बनाने की जिम्मा सोफा है। बहत स्थे से रिख शयते के रिख से रियूस में उपड़ एस्पेमाल किया जा से सटे। विख दिवेक्ट फिला हाय के प्रोजेट वो sat die बहतता हूं कि यानि उनका एक बार श्पामाल होते हिरं दश्पेस्पेस्पेस्पेस्त शफे देरो चुबहुता्य जाते थे तो कहिनिका उसका नत्रा बंडराता रहता था तो इसी को देखते हो कहिनिका reusable launch vehicle की तारण आएंगे थाकि satellite को बेचने के बाद वापिस launch vehicle है वो वापिस आ सके ताकि कहीं कहीं एक तरह से जो आर्थिक समश्या उसका भी समादन किया जा सके और हमें बहुत मतल ज्यादा रोकेट बनाने की जोर नहीं पड़ेगी वन्य जीवों के सरक्षन के लिए संसर से पारित हुआ अधिनिया उसको बहुतर आज ही वन्य जीवों की सरक्षा के लिए बार्थि वन्य जीवों सरक्षन अधिनिया पारित हुआ इसका उजेश वन्य जीओं के शिकार एवं उनके मांस और खाल की व्यापार को रोपना था। 2002 में सेंचोधन कर सज्या एवं जोदमाने के प्रावदा को और भी सर्थिक किया गए था। यह हमारा नियूर्स एनालिसिस वोत यही समापत होता है। अब हम मेप को देखेंगे एक बात। अब चलते हैं। चावार बंदरगा यानि वेडान का पोर्ड यां भारत इसको विट्षिप कर दा। बारत अपने गुजरात के ग्रा अंडला पोर्ड से कहने के और बंदर द्वार का और यहां से कहने के जो हमारे पोर्ड से यह नहां से वो कहने के समदुर यानि अरप सागत के तुप होती हुए। चावरखा बंदरगा दे पहुशिए। चावरखा बंदरगा से हैं कहने के अपकारिस्तान अपकारिस्तान अपकारिस्ते होते हुए कहने के अपकारिस्तान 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 अ पाकिस्तान के हातों में तो कहने कहीं हमारी अफगानिस्तान से 106 किलो मेर्ट का लगती हैं तो हमें मज़देश्या तक अपनी बढ़ाने के लिए इस तरह का विकवाल पर जोनना पड़ा है को चाबारा लं बंदरका और डाने करें ये थे आख किजिब का गवाधार बंदरका से मतलब 32 किलो में फीस की दूरी पर ऐं जो जो तो क्ष्फेंट कर रहे हैं। 10 वादर बंदर का कशन वर जो कि तूरे कर रहा है। जो क्यों बहुत को वर मैंतष का क्षम सब्धbahn नितरता है। भारत भी अपना मत्यश्य तर काहिन के पहुच बढ़ाने के लिए तो कवादर बंदर का आपकर करेगा ताकि जो मत्यश्य के देश है तो चाहिए अब तनिस प्लान से होते हुए तुर्कमाइजस्टान से होते हुए काहिन की अरब सागर और पिर काहिन की समुदर के कि परिजर विए जो किन हो unable नाधि की है यामना नती की दाएक नती कामम है और यह क्ट उसके जा रही है और यह से बैदवा नाधि जारे है तो कि उलनोगों को जो मिलाने वाली है केल बेचवाल केल नेग्ड प्रोजेक्ट को जात से घान से यह है पन्ना बाई सब्सक्शाएं लिटनु belum जो कहिन के जो बंदलगंड का छेत्र था, वहां सबसे बड़ी एक सुक्रे की शमेशा थी, और आस पास की छेत्रों में जया एक तरस से कहिन के जल संकट गहरा गया थी, तो क्या हो गया था है कि वहां खेती नहीं हो पारी थी, तो महां की जो युवा थे, जो रोजगा की तल हो गया थी, तो इससे को देखते हैं सर्कान ने ये बेत्वा, जोनों नज्यों को जोडने वाली एक से प्रोजेक्ट की शुरुआती है, ताकि इसने मतिप्रदेश और जो युपी है, जोनों को फाइदा मिल सकेए, और मंदलगं की खेत्रे, जो जयास दंकर्ट की ती, उस इससे क्या होगा कि जिस तरफ सर्कलस पानी है, उससे जिस तरफ कम चेत्रों में पानी था, उससे सप्लाइ किया जा सकेगा, तो इससे यहां कहिन के एक तरस हर्याली भी आएगी, रवजगार भी बद्जी होगी, और इस चेत्र का आर्थी विकास भी संबग हो सकेगा, तरस से यहां यह लेंग्विज उप्ती है, तो सबसे पहले, तो उपर सबसे पहले है वेनुजुवला, वेनुजुवला के बदल साइट में है गयाना, शूरी नाम, और फिर है, पीछे राजिला गया है, यह फ्रांस इसी गयाना, शूरी नाम, और यह होगे गयाना, इदर लीचे छिली, अर्जेंटिना, और यह उरुग्वे, पराग्वे, बोल्विया और ब्राजिल, और यह अमेजन नदी ब्राजिल के फीच्चर भी तोकर बे रही है, और इदर एकर से पहाड़ी छेक रागए एकर, जहां से एंडी चे परवत्माल है, वोकर निकल यह उपर की साइड में जिसे हमें, यह तो दिख रहा है कहने के हेकर से लाड़ी छेतर है, और जो यह मध्य अफेरिकन कंट्री से यह पनामा, पनामा केना लोकर गुजर रही है, फिर आगे चलते हैं हो, पनामा सिटी, बेलीज आगे साइट, ग्वार्टेमाला, फिर मेक्सिको आगया, यह केरिबीन सागर, फिर मेक्सिको की खाड़ी, एक्टलांटी कोशन हो चिटी, बेलीज, ग्वार्टेमाला, होंडूरस, कर्भुवा, कोस्टेरिका, पनाम, यह काराकस, ग्रेनेडा, यह त्रिनेदा, और टोबेगो, बोद चर्चा में बने रहेते हैं, प्रेस्ट, यह क्यूबा, यामेका, यह पोर्टो प्रेंस हैती, बहमास, यह प्योर्टो रिको, बारस्य अगर, हम यह आना है, बाइनेका युस्तर से यह समुद्धे, रस्तर पक्रण पड़ेगा, हिन्ज मासा कर सोत्कुए, रफ्चिनी, अन्ट्लांचें, मासा कर सोत्किनी, लेटिन अमेरिका में पहुंचें है, यह अर्जेंटिना की राज्जानी, यूनस, आयर्च, यह सेंटियागो, तरकी साइड एक रेकिस्तान भी आ गए है, यह एक तर से हाड़ी चेतर दिखरा बिल्कुल दिखरा, यह पोकले आईलेंड्स, जहां पहने के भी प्रिटन का अभजा है, यह यूक्रेन का देख लेज़े एक बार में हुआ, यह यूरोप का में और यह यूरोप में यूक्रेन हुए, यह माल्डोवा, रोमानिया, स्वाकिया, पॉलेंड, बेलारूस और इज़र रूस, इसकी राज़दानी की हो गई, यह खार की हो गया, जूहांस को गया, डोनस को हो गया, यह जेपोरे जीया, परमानु सेंट, रचाम बना हुआ हैं अभी, यह ओडेशा पोर्ट आईए, इससे जहां से, कालसा पर चुप्लाई यह फूर्चेन है, तुरकी सप्लाई होते हुए, पुरे देशन सप्लाई की जा रही हैं, यह चेनवी, चेनहीव, भी, यह बेलग्राट, यह यह से सहरे जो चर्चाम बने रहे रहते थेश्के, इसीगे निचे ब्लेक सागर आगया, यह इसका चेत्र प्रिप्लेवाला चेत्र आगया, यह आल्टा, यह एजोब, सागर, इप, मैंने के अभी यह कीजे, वह ज्यादा चर्चाम बने है, क्योंगे अभी कहें के रूस्त, यह स्कानबूल, यह मारमारा सागर, इन दोनों के बीच में होगे, बोस्पोरस जल संदी, इसके बीच में यह मारमारा सागर हो गया, और यह लेक सागर होगे, दोनों के बीच में वसुरस जलसंदीग Marmere City Agency Journalist की जलसंदीग दोनों के बीच में Marmere City और Agency के बीच में बीच में Journalist की संदीग बर यह भूममत दिसागर आगिया, इस परस्टाम को इसको मेप पो देखना है, यह मारा आजका जिए आइनलेसिस है, उन्हें ही समाप्त करते हैं, बर नहींगा है.